दोस्तों, मैं हूं दिनेश के होरा, चैनल फाइव हिंदी पे आपका स्वागत है। एक्सपोर्ट्स की हालत और ख़राब, जी हाँ, एक नया टारगेट यानी कि नीचे जाने का टारगेट बना दिया है और कई महीनों सालों में सबसे जो लोएस्ट जो हो सकता था बैंड वहाँ पे पहुँच गया है। Six point five seven percent drop हुआ सितंबर में एक्सपोर्ट्स। इंपोर्ट तेरह दशमलव पिचासी परसेंट डाउन हो गया, छब्बीस बिलियन डॉलर पे एक्सपोर्ट आ गया, यानी कि हम 2014 के लेवल से भी नीचे चले गए हैं साहब। क्या कहेंगे साहब, मोदी जी का राज है, अब क्या बोल सकते हैं। हम तो 2014 के एक्सपोर्ट के फिगर से ऊपर नहीं जा पा रहे हैं, हम 2019 के 2020 में भी वहीं वहीं अटके रहेंगे, शायद उससे भी नीचे ना चले जाएं। इंपोर्ट 42 बिलियन डॉलर यानी कि वो भी श्रिंक हुआ माइनस तेरह का, तो यहाँ पे तो हालत और ख़राब हो गई। यानी कि अब देखते हैं एक्सपोर्ट में किस किस चीज़ का परसेंटेज में डाउन हुआ है। पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स 18 परसेंट डाउन हुए, मैन मेड यार्न आठ परसेंट, कॉटन यार्न माइनस पंद्रह परसेंट, लेदर और लेदर प्रोडक्ट्स माइनस दस percent, meat and dairy products minus तेईस परसेंट, मरीन प्रोडक्ट्स माइनस दस परसेंट। और साहब इंपोर्ट के अंदर कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपके रोज़गार से जुड़ी हैं। गोल्ड माइनस पचास परसेंट, एक करोड़ से ज़्यादा लोग गोल्ड बिजनेस में, ज्वेलरी बिजनेस से जुड़े हुए हैं इंडिया के अंदर, उनके रोज़गार को धक्का। और दूसरा सबसे बड़ा धक्का पेट्रोलियम माइनस अठारह परसेंट। मैं, मैं मतलब it is something remarkable, remarkable. जब भी देश की एनर्जी कंजप्शन कम होती है, पेट्रोल डीजल कम बिकता है, तो energy down, country down, progress down, growth down. इसका मतलब ये होता है क्योंकि एनर्जी कंजप्शन से बढ़िया दुनिया की ग्रोथ का कोई मेजरमेंट होता ही नहीं है। इससे बढ़िया मेजरमेंट क्या होगा? माइनस अठारह परसेंट फ्यूल कंजप्शन अगर डाउन हो रहा है इंडिया के अंदर एक महीने में, खुदा ही बचाए साहब, क्या कर सकते हैं। इसके अलावा जो ट्रांसपोर्ट के और बाकी जो इंडस्ट्री इक्विपमेंट्स हैं, माइनस फिफ्टी वन परसेंट, यानी कि इंडस्ट्री के अंदर जो प्रोग्रेस है वो श्रिंक कर रही है। मशीन टूल्स माइनस दस परसेंट, बढ़ क्या रहा है साहब, कुछ भी नहीं बढ़ रहा है, हर चीज़ कम हो रही है। लोग मुझसे कहते हैं कि आप अच्छी खबर क्यों नहीं देते हो? भाई मैं अच्छी खबर कहाँ से लाऊं, इन्वेंट करूं, डिस्कवर करूं, कहाँ से लेके आऊँ? अखबारें ढूंढता रहता हूँ, छानता रहता हूँ, कहीं से कोई अच्छी खबर मिल जाए तो मैं बता दूँ। अभी जैसे कल परसों मैंने कहा था कि पोस्टल एक म्यूजियम आया है, बड़ा अच्छा खबर है, मैंने आपको बताया भी था। बीच बीच में कोई अच्छी खबर आती तो मैं बता भी देता हूँ, लेकिन इकोनॉमी के स्तर पर देखा जाए तो कोई अच्छी खबर आती ही नहीं है। क्या करें साहब। गोयल साहब हमारे एक मिनिस्टर हैं, वो कहते हैं कि स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है, कभी कहते हैं सिक्लिकल प्रॉब्लम है, फिर कहते हैं नथिंग टू वरी, पूरी दुनिया में चल रहा है। हमारे गोयल साहब भी ग्रेट हैं, बिल्कुल, क्या कहेंगे साहब। बात मुस्कुरा के कहते हैं, लेकिन क्या है कि शक्लें जो होती हैं वो दर्द तो छुपा नहीं सकती। उन्हें उन्हें पता है कि अंदर के हाल क्या है। ग्रोथ वैसे भी छः परसेंट से नीचे जा रही है, इस बार तो पाँच परसेंट से भी नीचे आएगी। अब तो ऑलमोस्ट सबने मान लिया है कि पाँच परसेंट से नीचे जाएगी।
अभिजीत बनर्जी जो नए हमारे नोबेल प्राइज़ विनर, उन्होंने भी कहा है कि country is in tail spin, यानी कि इकोनॉमिकली इससे बुरी हालत में हम नहीं हो सकते थे। कभी कभी ये लगता है कि हमारे देश में किसी को इकोनॉमी की समझ नहीं है, और जो बेस्ट इकोनॉमिक्स हैं, आज एक न्यूज़पेपर का एडिटोरियल भी है, वो सारे के सारे बाहर काम कर रहे हैं, उनको अवार्ड मिलते हैं, रिवार्ड मिलते हैं और नोबेल प्राइज़ भी मिल जाते हैं। और अभी तो हमारे कुछ भाई बंधुओं ने जो सरकार के हमारे चहेते हैं, वो कहते हैं कि जितने भी मोदी जी के विरोधी हैं उनको इंटरनेशनल प्राइजेस मिल रहे हैं, और नोबेल प्राइज़ भी उनको इसलिए मिल रहा है कि वो मोदी जी का विरोध करते हैं, उन्होंने डीमोनेटाइजेशन जीएसटी का विरोध किया था, इसलिए उनको नोबेल प्राइज़ दिया गया है। क्या कहें, इतनी छोटी समझ के लिए हम क्या कह सकते हैं। जिस देश के ऊपर देश को गर्व होना चाहिए, तिरंगे को गर्व होना चाहिए, जिन्होंने देश का मान सम्मान बढ़ाया, उन्होंने कहा कि मैं भारतीय हूँ, मुझे भारतीय होने पर गर्व है, और उनको कुछ लोग कहते हैं कि ये जेएनयू वाले हैं, और जेएनयू वालों को लोग कहते हैं टुकड़े टुकड़े गैंग या भारत को तोड़ने वाले। तो नई नई चीज़ें हैं, इनका बस चले तो ये तो अभिजीत बनर्जी जैसे जीनियस को भी नीचे करने में कोई कसर नहीं रखते। क्या कहेंगे साहब, भारत का तो कभी कभी समझ नहीं आता कि इसकी अब ट्रेजेक्ट्री क्या है। वोट तो मिल जाएंगे मोदी जी को, दोनों स्टेट्स में, महाराष्ट्र हरियाणा में जीत जाएंगे। अब यहाँ पे तो कोई रोज़गार की बात करता नहीं, विदर्भा में किसान मर जाते हैं उनकी बात करता नहीं, किसान मर रहे हैं उसकी बात करता नहीं, मुंबई में इतनी लोगों को परेशानी है बात करता नहीं, पूना में परेशानी है, शोलापुर में, कोल्हापुर में परेशानी है, लोग वहाँ पे डूब गए बाढ़ के अंदर, कोई बात नहीं करता। महाराष्ट्र में आके सब बात कर रहे हैं, धारा 370 हमने ख़त्म कर दी। देखा दोस्तों, हमने वीर सावरकर को क्या कहते हैं कि हमने प्रपोज किया है कि उनको हम भारत रत्न दिलवाएंगे। दिलवाइए साहब, ज़रूर दिलवाइए। अब इन्हीं के ऊपर तो वोट मिलते हैं। जनता भी क्या कहें जनता के बारे में, जनता तो आप ही है, फैसला आपने करना है। मैं तो फैसला आपके ऊपर छोड़ देता हूँ, जो आपको ठीक लगे करिएगा। अल्टीमेटली अगर यंग है तो नौकरी आपको करनी है, खाना आपको खिलाना है अपने बच्चों को। वैसे भी भारत तो वन थर्ड भूखा ही सोता है। मोदी जी के टाइम में तो और भूखा सोना शुरू हो गया। पहले 25% भूखा सोता था, आज से समझो 5 साल पहले जब तक मनमोहन सिंह जी का टाइम था, अब वन थर्ड भारत भूखा सोता है। ये नया भारत है, तरक्की याफ्ता भारत। शुक्रिया आपका हमारे साथ बने रहने के लिए। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.